हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Quicker Study में। मैं कमल बिष्ट इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों आपके यहाँ पर कराऊंगा घातांक के नियम दोस्तों, अर्थात Exponent rules। दोस्तों यहाँ पर देखिए इनके आधार पर आपके बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं हर एक एग्जाम में, तो इनको आप समझ लेंगे एक बार तो आप सभी क्वेश्चन को बड़े ही आराम से कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा दोस्तों हमारे वीडियो को प्रथम पाने के लिए, क्योंकि आपको रोज़ ही मिलते हैं नई नई वीडियो एग्जाम के आधार पर और नए नए टॉपिक दोस्तों आर्मी के आधार पर। तो आइए शुरू करते हैं। तो यहाँ से आप देखिएगा दोस्तों क्वेश्चनों को और इनको दोस्तों समझिएगा और एक जो भी आपको फॉर्मूले मिलेंगे उनको आप नोट करते रहेंगे। देखिए दोस्तों पहले शुरू करते हैं हम घातांक के नियम अर्थात आपके Exponent रूल। यहाँ पर देखिए दोस्तों माना ए, एम और एन प्राकृत संख्याएं हैं, सभी क्या हैं दोस्तों, नेचुरल नंबर हैं, तो इनके लिए आपको रूल देखने हैं। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए जो आपको नीचे दिए हैं ए की पावर एम, ए की पावर एन, जो भी यहाँ पर हैं, इनमें दोस्तों आपका जो आपका नीचे वाला होता है ए, ये आपका दोस्तों आधार कहलाता है अर्थात बेस कहलाता है, और ऊपर की जो आपकी घातें होती हैं दोस्तों इनको आप घातांक कहते हैं अर्थात आप इनको एक्सपोनेंट्स कहते हैं। अब देखिए इनके क्या नियम हैं दोस्तों, क्या आपके यहाँ पर रूल होते हैं। पहला आपका यहाँ पर है दोस्तों ए की पावर एम गुणा ए की पावर एन। दोस्तों यहाँ पर देखिए जब आपके आधार बराबर हैं, गुणा हो रहा है तो आपका घातें जुड़ जाएंगी। अब इसके लिए आपका देखिए यहाँ पर एक नियम बनता है, आधार समान होने पर गुणा करने पर दोस्तों समय गुणा करते समय घातांक जुड़ जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए जब भी आपका इस तरह का क्वेश्चन आएगा, जब मान लीजिए आपका तीन की पावर दो और यहाँ पर आपका तीन की पावर तीन है, तो आप क्या करेंगे, तीन की पावर दो धन तीन अर्थात तीन की पावर पाँच, और तीन को आप पाँच बार गुणा करके आंसर को निकाल लेंगे। अगला आपका आता है दोस्तों, ये आपका पहला नियम हो गया। दूसरा आपका आता है ए की पावर एम बट्टे ए की पावर एन, तो ये बराबर होता है दोस्तों आपका ए की पावर एम माइनस एन। अब आपको यहाँ पर ध्यान देना है दोस्तों, एम आपका ऊपर है, एन आपका नीचे है, तो पहले आप एम करेंगे फिर माइनस आप एन करेंगे, तो ये आपका यहाँ पर एम बड़ा है एन से। अब इसके लिए क्या नियम बनता है दोस्तों, आधार समान होने पर, आधार समान होने पर आपका कंडीशन आप भूलेंगे नहीं, आधार समान होने पर भाग देने पर दोस्तों घातें घट जाती हैं, गुणा करने पर आपकी जुड़ेंगी और दोस्तों आपके भाग देने पर घट जाएंगी, तो ये आपको यहाँ पर ध्यान देना है। अब मान लीजिए आपका ऊपर ही वाला आप लेंगे, तीन की घात तीन करें बट्टे तीन की घात दो, तो ये दोस्तों आपके यहाँ पर तीन की घात तीन माइनस दो आपका होगा अर्थात तीन की घात एक अर्थात तीन, तो ये आपको यहाँ पर ध्यान देना है। अगला यहाँ पर आपका नियम आता है दोस्तों तीसरा वाला, ए की घात एम और फिर उसकी घात एन बराबर ए की घात एम एन। अब इसके लिए क्या नियम बनेगा दोस्तों, जब घात के ऊपर घात होती है, ध्यान देंगे आप, घात के ऊपर दोबारा घात है तो घातों का दोस्तों गुणा हो जाता है, अर्थात आप कह सकते हैं तीन की घात दो की घात तीन है तो ये दोस्तों आपके यहाँ पर तीन की घात छः होगा, या फिर आप कह सकते हैं तीन की घात तीन की घात दो होगा, तो ये भी दोस्तों आपका यहाँ पर तीन की घात छः ही होगा। आप इनको आगे पीछे कर दें क्योंकि दोस्तों आपको पता होगा गुणा में यहाँ पर आपका क्रम विनिमय का गुण लगता है।
तो ये दोस्तों आपका यहाँ पर निकलता है। अगला नियम यहाँ पर देखिए दोस्तों, ए की घात एम बी की घात एम बराबर ए बी की घात एम। अब ये दोस्तों यहाँ पर देखिए अलग प्रकार का है, घातें यहाँ पर आपके बराबर हैं लेकिन आपके आधार अलग अलग हैं। अब यहाँ पर देखिए घात समान होने पर आधार दोस्तों गुणा हो जाते हैं। देखिए आपकी घातें समान होनी चाहिए और जब आप गुणा करेंगे तो आपके आधार जो हैं गुणा हो जाएंगे। कहने का मतलब है तीन की घात मान लीजिए आपका दो है और सात की घात दो है, तो ये दोस्तों आपके यहाँ पर देखिए तीन गुणा सात की घात दो आपका हो जाएगा, अर्थात इक्कीस की घात दोस्तों दो हो जाएगा। तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से निकाल लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए सारे के सारे जो आपके फॉर्मूले होते हैं इन्हीं पर बेस्ड आपके दोस्तों होते हैं। अब उदाहरण के तौर पर आपको दोस्तों यहाँ पर देखिए एक नियम बताते हैं। यदि आपका दोस्तों एक बट्टा ए की घात एन है तो ये आपका दोस्तों होता है ए की घात माइनस एन। अभी कहाँ से आएगा? रूल नंबर दो। रूल नंबर दो आपने पढ़ा था दोस्तों, ए की घात एम बट्टे ए की घात एन बराबर ए की घात एम माइनस एन। अब यदि दोस्तों यहाँ पर आप एम को जीरो रख दें, एम बराबर जीरो आप कर दें, तो आपको क्या मिलेगा? ए की घात जीरो बट्टे ए की घात एन बराबर क्या होगा दोस्तों? आपको पता होगा ए की घात जीरो किसी भी नंबर की दोस्तों जो आपका यहाँ पर नंबर आपका धनात्मक है उसकी घात यदि आप जीरो कर दें तो आपको क्या मिलता है? घात जीरो करने पर दोस्तों आपका एक मिलता है। ये आप हमेशा याद रखेंगे, अपने जहन में रखेंगे। बहुत बार क्वेश्चन पूछ भी लिया जाता है, मान लीजिए आपका दो की घात जीरो कर दें या फिर आप तीन की घात जीरो कर दें या फिर आप सौ की घात जीरो कर दें, तो सभी के मान दोस्तों क्या होंगे? एक ही होंगे। तो यहाँ पर आपने देखा ए की घात जीरो आपका यहाँ पर है, तो ये आपका एक हो गया बट्टे ए की घात एन। तो यहाँ से दोस्तों आप फॉर्मूला देखते हैं तो सीधे आपका आएगा ए की घात जीरो माइनस एन अर्थात ए की घात माइनस एन। तो यहाँ से दोस्तों आपका निकलता है ये वाला फॉर्मूला। बहुत बार यदि आपका प्रूफ करने को आएगा थ्योरेटिकली तो आप प्रूफ भी दोस्तों कर सकते हैं। तो ये दोस्तों आपने यहाँ पर फॉर्मूले देखे, और भी फॉर्मूले हैं उनको आपको बताएंगे, लेकिन इससे पहले थोड़ा सा आपको एग्जाम्पल बताते हैं जिससे आपको ये फॉर्मूले पुख्ता हो जाएंगे। देखिए पहला एग्जाम्पल यहाँ पर है सत्रह की घात दो और सत्रह की घात माइनस पाँच। दोस्तों यहाँ पर देखिए बिल्कुल आपके आधार बराबर हैं। आधार बराबर होने पर गुणा होने पर दोस्तों घातें जुड़ जाती हैं। अब यहाँ पर देखिए आप करेंगे सत्रह, घातों को जोड़ेंगे दोस्तों दो धन, अब माइनस पाँच आपका है ब्रैकेट में माइनस पाँच, तो एक कितना आएगा दोस्तों सत्रह की घात माइनस तीन आपका बन जाएगा, क्योंकि आपको पता होगा प्लस माइनस आपका माइनस होता है दोस्तों, और चिन्ह आपका बड़े वाली संख्या का आता है, बड़े वाले नंबर का आता है, और बड़ी संख्या पर आपकी माइनस पाँच दिखती है, तो ये दोस्तों आपका यहाँ पर माइनस का चिन्ह आ जाएगा। अगला यहाँ पर देखिए दोस्तों आपका यहाँ पर है घात के ऊपर घात, तो घात के ऊपर घात होने पर दोस्तों घातों का गुणा होता है, दो गुणा माइनस सात आप करेंगे तो ये दोस्तों आपका यहाँ पर पाँच की घात माइनस चौदह आपका हो जाएगा।
और वैसे ही दोस्तों यहाँ पर देखिए तेईस की घात माइनस दस बट्टे तेईस की घात सात। अब यहाँ पर देखिए घातों का समान आधार होने पर दोस्तों घातों का क्या होगा, भाग देने पर घातें घट जाएंगी। तो तेईस की घात माइनस दस आपका पहले ऊपर ऑलरेडी है दोस्तों, और नीचे का आप सात को माइनस सात करेंगे तो ये दोस्तों आपके यहाँ पर हो जाएगा तेईस की घात माइनस सत्रह। अगला यहाँ पर देखिए दोस्तों सात की घात माइनस तीन और नौ की घात माइनस तीन। अब यहाँ पर आप क्या देखते हैं, घातें आपकी बिल्कुल बराबर हैं तो दोस्तों गुणा होने पर आधार आपके गुणा हो जाते हैं। तो नौ गुणा सात कर देंगे, नौ सत्ते तिरसठ आपका हो जाएगा दोस्तों, और घातों को आप एक जगह कर देंगे तो माइनस तीन, तो ये आपका आंसर आ गया। वैसे ही दोस्तों आपके यहाँ पर देखिए दो की घात दो बट्टा तीन और दो की घात एक बट्टा तीन। अब यदि यहाँ पर देखिए घातें दोस्तों आपकी भिन्न में हो तो क्या यहाँ पर, यहाँ पर भी आप वही करेंगे दोस्तों, दो की घात तीन बट दो बट्टा तीन धन एक बट्टा तीन, अर्थात दो की घात तीन बट्टा तीन, अर्थात दोस्तों दो आपका आ गया। और वैसे ही आप यहाँ पर निकालेंगे एक बट्टा तीन की घात पाँच की घात चार, तो इसमें क्या करेंगे दोस्तों आप, इसमें भी आप वही करेंगे, एक की घात चार बट्टे तीन की घात पाँच की घात चार बराबर। दोस्तों यहाँ पर देखिए एक की आप कितनी भी घात कर लें हमेशा आपका एक ही आएगा, तो ये आपका एक हो गया। और नीचे आपका दोस्तों तीन की घात, घात के ऊपर घात है तो घातों का गुणा कर देंगे, तीन की घात बीस आपका आंसर आ गया। अब वैसे ही दोस्तों यहाँ पर देखिए आपके आधार बराबर है तो भाग देने पर घातें घटेंगी, तो सात की घात एक बट्टा पाँच माइनस एक बट्टा तीन, तो ये दोस्तों कितना आएगा, आप यहाँ पर देखिए बिल्कुल भिन्न को सॉल्व कर लेंगे हर समान करने पर आपका नीचे पंद्रह आ गया और यहाँ पर दोस्तों आपका कितना आएगा तीन और यहाँ पर आपका माइनस पाँच, तो ये दोस्तों आपके यहाँ पर आ जाएगा सात की घात माइनस दो बट्टे पंद्रह। तो इस तरह दोस्तों आप आसानी से इन क्वेश्चनों को कर लेंगे। अब दोस्तों हम आगे वाले नियमों को पढ़ते हैं। देखिए अगला नियम क्या है दोस्तों, देखिए माना a is greater than zero, अर्थात ए जो है जीरो से बड़ा है, वास्तविक संख्या है, और एन दोस्तों एक धनात्मक पूर्णांक है। वास्तविक का मतलब आपको पता होगा दोस्तों रियल नंबर आपके जो होते हैं, और एन यहाँ पर क्या है दोस्तों एक धनात्मक पूर्णांक अर्थात पॉजिटिव इंटीजियर आपका है दोस्तों। तो उसके लिए एक फॉर्मूला बनता है आपका दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण जो फॉर्मूला आपका होता है, यहाँ पर आपका एन होगा दोस्तों, इसे आप क्या कहते हैं, आप इसे रूट कहते हैं, ये आपका मूल होता है दोस्तों, इसे आप मूल हिंदी में कहते हैं या फिर आप रूट कह सकते हैं। तो यहाँ पर एन है और अंडर रूट के अंदर आपका दोस्तों ए है। तो ये दोस्तों यहाँ पर यदि बी के बराबर है तो यहाँ से आप ए को निकालेंगे दोस्तों तो ए बराबर आपका बी की पावर एन होता है। अब ये दोस्तों बहुत बार एक क्वेश्चन आपके आते हैं, देखिए एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर आप ए निकालेंगे इन क्वेश्चनों में, अंडर रूट ए बराबर चार आपको दिया है दोस्तों। यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपका मूल क्या है, मूल आपका दोस्तों यहाँ पर क्या होगा, दो होगा, क्योंकि दो को लिखा नहीं जाता तो आप यहाँ पर आप दो मान सकते हैं। तो यहाँ पर आपका दो है, तो इस फॉर्मूले से दोस्तों आप यहाँ पर आप ए को निकाल लेंगे, ए बराबर आपका क्या होगा, चार की घात आप दो कर देंगे तो दो कर देंगे दोस्तों, ये आपका यहाँ पर सोलह आ गया। आपने इसी फॉर्मूले का इस्तेमाल करके निकाल लिया। वैसे आप यहाँ पर निकालेंगे तो ए बराबर क्या होगा दोस्तों, तीन आपका यहाँ पर घात में आ जाएगा, तीन की घात तीन बराबर तीन तिया नौ तिया सत्ताईस आपका आ गया। वैसे आप यहाँ पर निकालेंगे तो ए की घात दोस्तों क्या हो जाएगा, सात की घात चार, ए बराबर सात की घात चार अर्थात सात गुणा सात गुणा सात गुणा सात, तो ये आपके यहाँ पर आंसर आ जाएगा। तो इस तरह दोस्तों आप बहुत ही आसानी से निकाल लेंगे। आपको ध्यान देना है जब आप यहाँ से रूट को हटाएंगे तो मूल यहाँ पर घात में चला जाएगा। दोस्तों यहाँ पर देखिए एक महत्वपूर्ण फॉर्मूला आता है आपका घातांक की भाषा में दोस्तों, मूल एन रूट ए को आप दोस्तों ए की पावर वन अपॉन एन लिखते हैं। बहुत बार आपका ये क्वेश्चन आपका इस्तेमाल होगा दोस्तों। मान लीजिए आपको रूट दो है तो रूट दो को आप क्या लिख सकते हैं दोस्तों, दो की घात एक बट्टा एन, अर्थात आपने दोस्तों रूट को हटा के क्या कर दिया, आपने पावर में कन्वर्ट कर दिया। तो यदि आपको दोस्तों रूट को घात में लिखना है तो इसके लिए आपका फॉर्मूला है ये वाला। यहाँ पर आप देखिए जो भी आपके मूल हो, होगा दोस्तों उसे आप घात में अपॉन में कर देंगे, अर्थात भिन्न में यहाँ पर दोस्तों हर में ले आएंगे तो वो दोस्तों आपके यहाँ पर घातांक के रूप में कन्वर्ट हो जाएगा। अब मान लीजिए आपको वैसे इसको लिखना है तो क्या हो जाएगा दोस्तों, तीन की घात एक बट्टा तीन, और वैसे आपको इसको लिखना है तो क्या होगा, सात की घात एक बट्टा चार। तो ये दोस्तों आपके यहाँ पर होता है। और ध्यान देना है आपको यहाँ पर एन आपका पूर्णांक है और ये आपका एक वास्तविक संख्या है। अब यहाँ पर देखिए वैसे ही आपका दोस्तों एक क्वेश्चन आपका आता है बहुत बार, मान लीजिए आपका चार की घात तीन बट्टा दो है, इसको आपको सॉल्व करना है। तो इसको सॉल्व करने के दोस्तों यहाँ पर देखिए फॉर्मूला आपका बनता है, बिल्कुल आपका यही फॉर्म है, ए की घात एम अपॉन एन। तो इसे आप कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए पहली कंडीशन दो, दोस्तों यहाँ पर दो प्रकार के आपके फॉर्मूले निकलेंगे। देखिए पहला प्रकार आपका बनता है यदि आप ए एम को अंदर कर दें, एम गुणा वन अपॉन एन कर सकते हैं दोस्तों आप एम अपॉन एन को, तो यहाँ से आपका बनता है ए एम और वन अपॉन एन को आपने बाहर कर दिया, क्योंकि आपने अभी पढ़ा था दोस्तों घात के ऊपर घात होने पर घातों का गुणा होता है, तो ये गुणा हो रहा था तो आपका इस फॉर्म में आप लिख सकते हैं। अभी आपने पढ़ा था दोस्तों यदि आपका ए की पावर वन अपॉन एन हो तो इसे आप लिख सकते हैं एन और रूट के अंदर ए। तो वैसे ही दोस्तों आप यहाँ पर लिख सकते हैं ए की पावर एम को एन, तो ये दोस्तों आपके यहाँ पर एक फॉर्मूला बनता है। वैसे ही आपका यहाँ पर यदि आप चाहें तो ए एम अपॉन एन को दोस्तों लिख सकते हैं। यहाँ पर देखिए अंदर आप कर दीजिए वन अपॉन एन को ए की पावर वन अपॉन एन और एम को आप बाहर कर दें, तो यहाँ से आपका बनता है दोस्तों अंदर आपका बन गया एन रूट ए और बाहर आपका एम। तो दो फॉर्मूले आपके दोस्तों निकल गए। आपने क्या किया, पहली बार में दोस्तों आपने एम को अंदर कर दिया, दूसरी बार में आपने वन अपॉन एन को अंदर किया, तो दोनों कंडीशनों में दोस्तों आपके दो फॉर्मूले बनते हैं। तो यहाँ से आप कोई भी फॉर्मूला लगाएंगे दोस्तों आपका मान निकल जाएगा। मान लीजिए आपने पहला वाला लगा दिया तो ये आपका यहाँ पर आ गया।